वक्रतुन्द लंगोदर गजानन च्वी गणादी पती गणेश जी की जै काना के तर्शन को व्याकुल दोड़ाए गणेश सम्मोहित से बस देख रहे खरी को ये प्रथमेश काना तुन्हें कहीं थी ना गनेश जी तुझसे मिले बिना कहीं ना जाएंगे तेख तेरे गनेश जी क्या देखा है लला तुझे कैसे पता इन्हें भूख लगी होगी इतने समय तक गनेश जी से तेरी महिया बाते कर रही थी अब क्या तुझसे भी बात कर रहे अरे हां मुझसे तो बाती नी की गनेश जी ने लला तु इनके भूख की चिंता मती कर इनके लिए तो भोजन कब से तैयार है हमें सबसे पहले फ्वयमू गडेश जी के विग्रह को मंदिर ले जाकर उनकी प्रान पतिष्टा करनी हो पंडीच जी को संदेश भी जवाओ और आप सब लोग मेरी साहता करो दनेश जी की जयें दनेश जी की जयें दनेश जी की जयें मया प्रान प्रतिष्था क्या होती है प्रभु को बुलाने की पूजा होती है काना मूर्ती स्थापित करके उनका आवाहन किया जातो है ताकि वे इस मूर्ती में समाज है तब तो वे हमारी विंपी स्विकार करेंगे जो अभी तक प्राण प्रतिष्था नहीं हुई है इसलिए गनेशी मुच्चया बात नहीं कर पारे श्री गनपती गजानन महराज की पूजा प्रतिष्था संपन्न हुई आईए, हम सब मिलकर इने भोग लगा सकते हैं करनेशी में आरहा हूँ आपके पास आपसे बहुत सारी बाते करूंगा मैं मुझे करनेशी से बाते करनी है मुझे भी तो आके जाने दो मैं भी काना हूँ गनेश जी आप तक पहुच खई रहूंगों मैं लो गनेश जी मैं आगया आपकी सामने चलो बाते करें क्या हो गया आपको मुझे से बात नहीं करनी क्या बोलोगा जानन महराज की जै दनपती महराज की जै दनपती महराज की जै ओ इन जे कारों की धनी के कारण आपको मेरा स्वर सुनाई नहीं देला होगा ठीके इन सब के जाने तक यही प्रतिक्सा करूंगा मैं सब चलके अब प्रशादी घरण करते हैं चलिए अब तो आपको मेरी ले समय मिल गया वोटे ज़िस जी बयाज से आपके बारे में सुनके मैं इता उच्छाई हो गया था कि मैंने भूजन की जे सारी वस्तोई प्रकट कर दी और वो आपके लिए है अरा अपो के मुझसे बात की नि करे हो ये लिजे लड़ू खाई है ना अपो ग्रैम क्यों नहीं कर रहे ये क्या मत करो बात कम से कम एक लड़ू खाने के लिए मूँ तो खोल दो ये लिजे खाई है ना पता है मुझसे आपको भी लड़ू खाना बहुत प्रिय है और खेला भी प्रिय है तब ही तो आप किता छुपन छुपाई खेले आप अभी कुछ नहीं बोल रहे शकता है आपको मुझसे बात नहीं करनी है करनी है कानहा तब ही तो यहां आया हो अब जाके बोले हो अब तक क्यों नहीं बोल रहे थे कैसे बोलता, मैं तो आपका मुख देखकर ही सम्मोहित हो गया था अरे, काना का है, भूख लगी हो गे उससे अवस से गनेश जी के साथ बैठा हो को जब से देखो हैं, गनेश जी से सम्मोहित हो गवाई मैं लेक्या आती हूँ जब मैया ने बताया, मैंने आपको देखा है पर स्फिर कई आप दिखाई ना दे तो मुझे लगा कि आप मुझे से विले बिनाई चलेगा ऐसे कैसे चला जाता काना आपके दर्शन करने, आपकी लीलाओं का आनंद उठाने ही तो आया हूँ मैं यहाँ व्रिन्दावन में यही व्रिन्दावन में निवास करके आपकी लीलाओं का आनंद उठाऊंगा मैं आज की बाद मुझे उसी नाम से पुकारा जाएगा जो आपने मुझे दिया है मोटा गणेश और जिस तरह पूरे व्रिंदावन का चक्कर काटने के बाद प्रिजवासियों ने मुझे ढूंढा है उसी तरह जब कोई सच्चा भक्त आपका नाम लेते हुए व्रिंदावन की परिक्रमा पूरी करेगा तो मैं उसके सारे विग्न शीगर ही हर लूँगा तो फिर गनेश जी आपके स्विग्र को कल्यों पासी अपने समय में फिर से खोज लेंगे और तब जो भी आपके दर्शन करेगा उसके मेरी विशेष क्रिपा प्राप्त होगी प्रभू महिया काना प्रभू महिया ने मुझे गनेश ची के साथ बाते करते विए देख तो नहीं लिया जे गनेश ची के मुद्रा कैसे बदल गई सुनो जी जे देखो ये कैसे संबब है जे का होगा जी और ये कैसे होगा देखो जे गनेश ची के मुद्रा बदल गई ना अब जे मत ही कहना कि जे भी मेरी कल्पना है नहीं है सुदा तुम सही कह रही हो जब गनेश जी प्रकट हुए थे तो इनके हाथ उपर थे पर अब तो ये अपने पाओं पर हाथ रखकर जमकर बैठ खें गनेश जी की ऐसी प्रतमा तो पहले कभी ना देखी इसको क्या रथ हो सकतो ना इनके हाथ ऐसे विश्राम के मुदरा में इसे लिए हैं क्यूंकि इन्होंने निश्य का लिए हैं कि आपसे हमारे ये विंदावन में ही आएंगे सदेव गनेश जी कंस्वामा मेरे उपर अपने आक्रमन की संख्या बढ़ाने वाले हैं कई मेरा सत्य महिया के सामने ना आ जाए इसे लिए बविश्य में मुझे आपके आशिवाज की आव सकता होगी स्वयम्भू गजारन गणा दिपति महराज की रेख तो सभी नए मंदावन को पूरे मन से अपना ही लिया पर मेरे सारे सखाओ को क्या होगो समय पर आते ही ना एंचकल आज फिर से विलम कर दियो ना का रहे गया था वसंता ये क्या होगो तुझे तेरा मू इत्ता विचेटर रंका कैसी होगो बताओ ना तुम सब का सार टू ठीच है ना मुक पे होटो पे ये नीला नीला सा रंग कैसे लगो है होटो पे ही ना काना जीप पे भी लगो है चिंतित होने के आवसकता नहीं है ये तो बस एक विशेफ पल के कारण हुआ है अच्छा तुम्हें का सी मिला ये चमतकारी फल और मुझे ले बिना क्यों गए ब्रिंडावन के घनेवन में मिलतो है ये और वैसे भी पाई जी ने हम सब को तुझे भाले जाने से मना कियो है अच्छा फिर मईया को बन जाने के लिए बनाना ही पड़ेगो बना पाओगे काना इसमें कौन सी विशेफ बात है दाओ बात बोली है मेरे मईया उन्हें बहलाने में अपनी मीठी मीठी बातों में वसाने में समय थोड़ी लगतो है काना अच्छी क्या करोई तू अरे सुबल फैदी की बात बाता रहो हूँ पस थोड़ी सी सेवा करनी पड़ेगी फिर मईया प्रसंद न हो जाएगी और सेवा से बिना मानी तो मैं करूगा अंकी प्रसंद चा थोड़ी सी चकलू से प्रसंद आज से फूल जाएगी मैया और यदि इसे भी सिद ना हुआ फिर मैं हो जाएँगो भावो और रो के दिखा दूँगा फिर जट से मन जाएगी मैया और फिर मैया मैं तो बस ये कह रहा था ये मेरी मैया कित्ती अच्छी है कित्ती प्यारी है कित्ती भोली है कित्ती सरलता से बहल जाएगी प्रसंदता से फूल जाएगी ठेर ठेर तुझा भी बताती हूँ यशो मती मैया के नंदिलाला नंदिलाला लोग आ गई पता है ये यशोदा जिजी से ने मिली ना समझो किसी से ने मिली बिलकुल सही कह रही है तुमारी जिठानी ज़सोदा जी हमारे व्रिंदावन की आत्मा है समझे और मिला जी वैसे भी गोप गोपियों के गाउव ब्याहा करके आई हो तो हमारे राजा रानी का असिरवाद तो लेना ही पड़ेगा मैं तुम्हें ले चलूँगा उनसे बेड कराने, ठीक है? सुनो जी, जब हम राजा रानी से मिलने चलेंगे तो क्या मैं जे ही पहन के चलूँ? जब आप पहली बार मुझसे मिलने आये थे तब आपने मुझे ये दिया था मेरे जीवन का सबसे मूल्लेवान उपभार है ये जे बात-बात पे भावों क्यों हो जाती है और बार-बार अपने मूतियों के माला के बारे में क्यों बूल रही है मैंनल राज और रानी भावी के लिए मिठाईया पदवाता हूँ, ठीक है? रानी और राजा के साथ साथ आप राजकुमार से भी मिलोगी भावी पता है, हमारे बिंदाबन की विशेषता क्या है? हमारे राजकुमार की मुठकान और आखे तो ऐसी हैं कि पल भर में किसी को भी सम्मोहित कर ले और मुख, मुख तो ऐसो है, जैसे चंद्रदेप स्वयम आ गय हूँ और उसकी आभा तो ऐसी है कि पल भर में तुमारा मन चुराले वो बस बस, इतनी भी प्रशंसा की आवशक्ता ना है चाहे वो जितने भी अच्छे हो पर मेरे मन के राजा तो मेरे पती पर मेश्वर ही है अरे, नन्ना साय हमारा राजकुमार पर तुमारा चित ना चुराले, तो कहना जे तो संभवी ना है भावी एक बार काना से मिल लो, फिर देखेंगे मैया मान जाओ ना ना, चाहे कच्छु भी कहले या कच्छु भी करले वन जाने का प्रस्णी ना उठता लल्ला, अभी दो ही दिन हुए हमें आवरंदा बनाए हमें तो पता भी ना है यहां के वन कैसे है बालोकों के लिए सुरक्छित भी है कि ना पर मैया आने से बालोक तो जाके भी आ गए मुझी भी उनके तरह चमतकारी फल खानो है चमतकारी फल? हाँ, वोही वाला येसे मुझ का फोटो का जीप का भी रंग इचीत रासा हो जातो है नीला नीला सा हो हो, तो जे बोलना तो मैं अपने लल्ला के लिए पुचमतकारी फल अर्था जामुन यहीं मंगवा दोंगी पर मैया असली आनन तो प्रिक्स से जामुन तोड कर खाने में जे बात तो तु बिल्कुल सही कह रहा है का न वित्रों के साथ बन में जाकर प्रिक्स से जामुन तोड कर खाने में बहुत आनन दातो है उत्ता आनन घर में बैठकर जामुन खाने में ना तो तू चिंता मती कर दोनों बाबा लल्ला आज वन जाएंगे और बहुत सारे जमुन तोड़ कर खाएंगे घी हुई ना बाद चलो अच्छा जी, मेरा विचार जाने बिना ही दोनों आनंद लेने के लिए तयार भी हो गए ना यह सोधा मैं तो यह देखने जा रहू हूँ के जिबन बालकों के लिए सुरक्सित है के ना फैरो मुझे भी खानो है चमतकारी फल मैं भी साथ चलोंगे मैं यही है वचमतकारी फल यह तो बहुत स्वादिश लेगरू है पर मैं खाऊं कैसे यह तो बहुत उचाईप है खाना अब तु अपनी महिया का चमतकार देख लला तुझे जे फल खानो है ना तो अब जे फल स्वेम चल के तेरे पास आएगो देख तू रुको यह सुदा जिसे फल खाने है उने उसको पाने के लिए स्वयम यह परियास करनो हुगो चेप आप सही गयरो लल्ला ले अब इसे तीवरता से घुमाके बल लगाके फेक चल कोई भी कारे को पूरी तैयारी से करनो चाहिए तभी तो कारे में सफलता प्राप्त होगी समझगो मैया ले पर से का इस बार तो तेयारी भी पूरी की थी फिर भी यह वाटक ना गयो काना तैयारी के साथ साथ ध्यान के इंद्रित करनो भी आवस्सक है नहीं तो ध्यान भटक जाएगो और हाथ लगेगी असफलता अब तुझा जिस डाली से जामुन तोड़ने हैं उस पर ध्यान के इंद्रित कर और लक्ष से साथ हो जे हुई ना बात अब रस्ती पकड़के जामुन अपनी और खीच लें जाँ अब तुझा जाँ मैया बाबा देखो जामुन मिल गए मुझे लो पहले आप दुनों खाओ ना लला पहले तू खा ले मैया बुद्देख साथ कुछ कड़ा कड़ा भी है इसने उसे मत खाना लला वो बीज है डे धुक दे ये क्या निकलो है जामुन से लला ये जामुन के बीज है जैसे आम की गुठली होती है ना हम उसे ना खाते रैसी जामुन के बीज भी ना खाते मेरा मुनीला हो की ना नीला ना जामुनी थोड़ा सा हो है आरंग चैये मुझे जब तू इन बीज को बहेगो ना लला तो इनसे पौधे आएंगे जब तू इस बीज को बहेगो ना तो जे पौधा बनेगो पौधे में पुस्प आएंगे और पुस्प से बनेंगे फल पर बाबा बीज को कैसे पता चलेगो कि कौन सा पुदा उगानू है जिस वस्तू की बीज हम बहते है ना काना पौधा भी उसी का उखतो है मैया यदि पीछ पेट्टे अनल चलेगो तो पेट मेरे स्विरिक उख जाएगो हाँ उख जाएगो हाँ ना नल्ला तब तो मैं और चामुन लेकर आतू देखे जसोदा जी आपके गड़ आ रहे थे हम जे लक्षमन और उसकी पत्नी उर्मिला को ब्रिंदावन के राजारानी का आसिरवाज दिलवाना था सच्ची बहुत भाग्यशाली हूँ मैं जो इतने सीधे साधे और सरल राजारानी मिले जिन्हें इस वन में बैट कर जामुन खाने में कोई संकोच ना है यसोदा जी जी ऐसी ही है कच्छू भी कर सकती है और किसी से भी कच्छू भी करवा सकती है मेरे कहने का अच्ची है ये तो सच्ची में बहुत सीधी साधी और बहुत अच्छी है नंदराजी ये छोटा साव पहार कोई मिला अरे विवाद की बहुत बढ़ाई है बगवान स्री नारायन सब अथा असरवाद बना रहे है तित्ती सुंदर रोड़ी है प्रिस्थी ना लगे अब प्रिसे अपने मोतियों के माला की चर्चा छेड़ेंगी ना ना भापी मोति तो पहले आखों से तहरेंगे इनके क्योंकि बात बात पर भावुचो हो जाती है ये और मिला तुम्हें कच्छू कस्थ हो कभी भी या कच्छू चाहिए तो सीधा मेरे पास आना मुझे अपनी बड़ी जिजी ही समझो कितनी भागे साली हूं मैं स्री नारायन की क्रिपासे कितनों अच्छो गाहों मिलो कितने अच्छे राजरानी मिले और कितनों अच्छो घर और कितने अच्छे पधी देव मिले भतो है जीजी जी बहुत प्रेम करते हैं मुझसे और देखो जी मूती की माला है ना जी की पधी देवी और से उपहार निए है और दोंत विसेष है जे कितनी भोली भाली है जे और तुम सब इसके साथ ऐसा कर रही हो आगे से किसी ने ऐसा करो ना तुम मुझसे बुरा कोई ना होगा हा ने तो जी जी बिवा होगो पर अब तक सयानी ना होई जे बाद बाद पर भावुक हो जाती है कान्हा जी देख उर्मिला काकी है नारायन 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 आरायन आपका बहुत बहुत फागत है नहीं काकी नंद्राजी मैं चलूं बिलंब हो रहा है उर्मिला तुम भावियों के साथ आ जाना ठीक है इसे क्या देखरी हो आप कास आयो आप और मिला और मिला कच्छों पूछ रहा है जे पताओना आप कासे आयो आयो त्यासे राम जी की नद्री से हाँ इससे पहले की आधिक प्रस्न पूछे और तुम्हें सताए हम चलते हैं हाँ हमें आये बहुत समय होगो है काना चले अपना ध्यान रखना हम नारे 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 हरो मैया अब क्या होगो लला यह पहले बार हमारे गाउं आई है हम पहली बार इनसे मिलें कच्छों दे भी नहीं जाने हैं किन्तु यह लो चमतकारी फल है आपके लिए मेरा उखार और हां इनकी गुठिया मत खाना और आप चाओ तो इनने बोश सकती हो फिर ऐसी चमतकारी फल के और बहुत सारे पोड़े उख जाएंगे चल लो माईया चल बहुत नटखट है जे गूल चुवायम करेगो पर दोस आप पी लगा देगो और कितना भी प्रयास क्यों न कर लो अकड़ में आने वालों से ना है जे और माखन चोर भी है जे माखन चोर आओ सब बताते हैं हाँ क्या सोच रहा है लला अपने गाओ की नए अठिती के बारे में सोच रहा था माईया कित्ती अच्छी है ना वो अच्छी तो है और कित्ती भोली भाली भी है और बड़ी भावुक भी है और उसको अपनी मूतियन की माला कित्ती प्रय है रैसे लला मेरे पास कचु था ना पर तुने उन्हें जामुन देगे कित्ता अच्छा क्यों सच्ची वह थक्ग्या होगो ना, हितना घुमा आज, फोड़े समय के लिए सोजा, आप सिनाओ, चल, आज़े, जे ही बात कह रहे थी मैं, उसके बोले, प्यारे, मन को मोहित कर देने वाले दिखावे में मती आना, पहले चित्त चुराएगो, और फिर माखन, माखन चौरी की कथाई सुनकर तो ऐसा लग रहे हो है, कि आप सब कितनी भागेशाली हैं, जो आपके यहां ऐसा हो, यदि मेरा बियाब पहले हो गयो हो तो, तो हो सकतो है, मेरे घर भी आता माखन चुराने, वो राज कुमार, यह इच्छा करने से पहले, चार बड़ सोच लो और मिला, ऐसा क्यों जीची, क्योंकि चोरी के बाद, बिना साथ चिके, जशोधा भाबी के पास जाओगी न, तो वो एक बिना मानेगी, शिकायत तुम करोगी उसकी, और डण तुमें भूगत न पड़ेगो, हो सकता है कि वो तुमसे बात करना ही बन कर दे, इसके बारे में तो सोचना भी मती, आप सबसे तो छुपा लूँगी, स्वयम से कैसे छुपाऊं, मेरा मन तो कर रहे हो है, कि मैं भी वो ही अनुभफ करूँ, जो आप सबने करो है, आ गई तुम, मैं तुम्हारी ही प्रतिक्षा कर रहा था, आपका आज से ही जाना आवशक है क्या, काड़ तो करना पड़ेगा न, पर मैं अकेले यहां क्या करूंगी, अकेली कहां हो तुम, जमाला है न, इसका एक-एक मुटी, हमारे तुम्हारे प्रेम का प्रतीत है उर्मिला, ठीक है? यह इच्छा करने से पहले, चार बड़ सोच लो और मिला, क्योंकि चोरी के बाद, बिना साथ चखे, जशोदा भावी के पस जाओगी न, तो वो एक बिना मानेगी किसी ना किसी काम में लग जानो चाहिए मुझे, ना तो मैं उसी के बारे में सोचती रहूँगी यतना अच्छा हो तो, यदि उन्हें मैं अपने हाथों से माखन खिला पादी ये तो यहीं द्वार के सामने बैठी है कोई भी कारे को पूरी तैयारी से करनो चाहिए तभी तो कारे में सफ़लता प्राप्त होगी तैयारी के साथ साथ ध्यान के इंद्रित करनों भी आवस्सक है नहीं तो ध्यान बटक जाएगो और हाथ लगेगी असफलता चत्तिया अच्छी सोगर नारी है ती वर उस्वर में बोल दियो क्या कच्छो बोल क्यों नारी विन्दा बनकर आज कुमा रहूं ना है आज की बनायो है क्या हाँ हाँ बस अभी अभी बनायो है तूस्वर अपन ना है सच मुझ है यहाँ सपन में मांकन खानेगा क्याला जातो जबी आएगा ना जब मैं सची में मांकन खाऊंगो तुम मेरे घर के भीतर कैसे आए वार से पर क्यों वार खुला खाना दौर खुला होगो तो तुम स्वयम भीतर आजाओगे विन्दा बनकर आज कुमा रहूं है अपनी प्रजा की सुरुक्सा करना मेरा द्वाई तहर मैं ये देखना आया था कोई चोड तो फीटर ना गुसा आयो है और देखते देखते तुमने स्वयम ही मांकन की चोरी कर ली मैंने चोरी का की अच्छा चोरी ना की तो तुम्हारे हाथ पे जे मांकन कहां से आगो वो तुम मेरा कड़ा मांकन की वटकी में गिर गया था उसे निकाल रहा था मैं असत्य बोल रहे हो तुम आप फेम देख लो मेरे साथ भी आसाई हुआ था पर मुझे कड़ा मिलो एना केवल ये मांकन मिलो तो तुम्हारे मुपे जे मांकन कहां से आगो वो मैं अपने हाथ साफ कर रहा था ना उसके लिए तु वहाँ वस्त्र रखा है ना और जे बताओ तुम्हारा ये कड़ा मटकी में गिरो कैसे मटकी आपने खुली छोड़ी वार आपने खुला छोड़ा आप इससे मुझसे करियो अरे अब क्या होगो रो क्यों रोयो आप स्वयम चोरी करते हो और मुझे ही डाड़ते हो अपने बड़ों से कोई ऐसे बात करतो है का अच्छा आप रो मतियम वहिया करती है पूल करो उसपे रोनानी चाहिए बल्कि अपने पूल को मांग कर फिर सिख लेनी चाहिए इसने तो मुझे ही दोशी सिद कर दियो सिकायत तुम करोगी उसकी और दण तुमें भूगत न पड़ोगो वैसे जो भी हो आपने माखन बहुत फाजश बनाया था और उसकी आभा तो ऐसी है कि पल भर में तुमारा मन चुरा ले वो अब आपने इतने प्रेम से बनाई हुआ है तो वैर थोड़ी जाने दूँगो कित्ता भी प्रयास क्यों न कर लो पकड़ में आने वालों से ना है जे इससे तुम्हें पकड़ के रहूँगी रुको गाना जेशोदा जीची जेशोदा जीची जेशोदा जीची जेशोदा जीची जेशोदा जीची भाबी जेशोदा भाबी भाबी क्या होगा तुम सब एक थाथ हाँ जिजी हम सब कुंड पे जा रहे हैं आप इसाथ चली ना सोच क्या रही हो जिजी अब चलो भी सुनो जी काना भीतर सो रहो है मैं तरने कुंड पे जाके आती हूँ आप उसका ध्यान रखता हाँ जान तो रख लूँगो उसके लिए लल्ला भीतर होनों भी तो चाहिए भीतर ना है ना उंबे ना बताये कहा चला गयो कहीं फिर से मांखन चुराने तो ना चला गो अरे काना यहां का करो है के लना दो है पड़ तेरी सका कहा है तुझे छोड़ कर चले गए घर चल चिंदा बत कर आजा मैं तुझे गर लेकर चलता हूँ सुनों जी आप तनिक देख क्या हो ना कहां गयो है बिना बताये ब्रंदावन से अभी परचित ना है लल्ला बिना बताये कहां चला जाएगो यह रहो काना मेरे साथ था देख लियो तुम सबने माखन चोरी ना कर रहा था अपने ताहु जी के साथ था क्यों रे में ना बताये कहां चला गया था आप इत्ती गारी निन में सोई थी मैया आपको जगाना अच्छी बात होती क्या अच्छा जी इत्ता से आना होगा तो जसोदा जी जी क्या होगा उर्मिला आपका लला मेरे घर आया था जी जी माखन चुराने माखन चुराने माखन चुराने नाना उर्मिला तुम्हे का चुब्राम हुआ है ये तो अभी अपने ताउजी के साथ था है ना भाया हाँ ये मेरे ही साथ अथात मैं लच्मन के घर की हो जा रहा था तो मार्ग में मुझे काना हो सकता है कि लच्मन की भव सही कह रही है तो कि जब मैरे काना को देखा तो उसके मुख पर माखन लगावा था और मिला मन दुखी मत करूँ मैया मैंने माला जान मुझे के ना तोड़ी इसने वो ही माला तोड़ दी जीजी जो मेरे पती के प्रेम का प्रतीक थी आपने ही कही थी ना जीजी यदी कोई कश्ट हो तो यहां आ जाना मुझे अपनी बड़ी जीजी ही समझना आपने ही कहा था ना जीजी यदी कोई परेसान करे तो आपसे बुरा कोई ना होगा ए नारायन क्या मुझे अपने काना को फिर से दंड देना पड़ेगो माईया यती नहीं काक्षी की यह यह इच्छा है तो आप मुझे फिर से दंड दे दो मैं दंड के लिए तेयार हूँ माईया मान्द मुझे अस उखल से ना उस उखल न रंदा रहूँगा दिन बाद दूप न खड़ा रहूँगो फूका प्यासा भी रह लूँगो पर आप इनसे काओ ना साधारन सी मोतियों की माला के लिए अपना मन चू दुखी करिया यह है कानहाँ जै कोय साधारन मोतियों की माला ना है वैसे तो तेरी stress मुलि भी साधारन है ना इस फीकर जीन ले तो तुझे कैसा लगेगो बाद बूरा लगीगो बस ऐसे ही काकी को भी बूरा लगो उनके लिए जे प्रेम का प्रतीक थी ना, मुल्य वस्तू की ना होती का ना, भावनाओं की होती है काकी की भावना जुड़ी थी ना जे दे, जे माला काकी को जाके दे, जे उनके माला की स्थान तो ना ले सकती पर तेरे छमा की भावना उन तक पहुचा सकती है मुझे छमा कर दो नहीं काकी और ये भीट सिकार करो ना ना जे न चाहिए मुझे जी जी जे मैं कैसे नहीं काकी ये माला भी प्रेंट का ही प्रतिक है लो वैसे एक बाद कहूँ मोट्यू के माला टूट सकती है और फूलो के माला भी मुर्जाई जाती है इसे लिए माला जीवन बर आपके पास रहना रहे मेरा प्रेंट सदेव आपके साथ रहेगो इन्या आए एक दिन बिना हो और आते ही काना के हाथ से वो बहार मिलगो किती भाग साली है उरे मिला जो सोदा जी चोरी तो काना ने हमारे घर पे भी की थी इसने हमें कचुना दियो माखन दियो ना चांदी के मट्कियों में मैया और मैं कोई अलग थोड़ी है काना अधिक बाते मत बना आगे से ऐसे उदंड तक की ना तो बाते बनाके मैया के दंड से ना बच पाएगो मैया मैं कोई सरावत ना करूंगा बस फिर से दंड मती दे ना काना की ओर से मैच हमा मांते हो तुमसे कच्छो कहरें कि आवशकता ना है जी जी जो हुओ अच्छे केले हुओ आज के इस घटना से मुझे बहुत बड़ी सीख मिली है प्रेम को वस्तु के साथ ना जोड़नों चाहिए क्योंकि वस्तु तो रहे ना रहे पर अपनों का प्रेम वो तो सदेव अपने साथ ही रहता है यह में ना रख पाऊंगी अरे ना ना यह तो तुम्हें रखनी पड़ेगी काना ने दियो है ना रहे ना रहे नंदू बहुँ बालक को ध्यान रखो तुम दोनो राजा का लला है उसके कुछ अधिकार है तो बहुत से दाइत्यू भी है यदि तुम दोनों चाहते हो कि तुम्हारे संसकार उसके अंदर आए तो क्या अच्छा है क्या बुरा यह उसे अभी से समझाना होगा अन्यथा समय को बदलते देर नहीं लगती इससे पहले कि तुम्हारा राजकुमार पक का चोर बन जाए अंकुष लगाना अवस्षक है बागी तो तुम दोनों समझदार हो मया मया मेरी बात सुनो ना बाबा तुझे पातो है लाला तेरी मया तुझे कित्ता प्रेम करती तो तु ही बता जो तुझ पर सारा संसार निच्छावर करती है यदि उसके सामने कोई आकर तेरे बारे में बुरा कहेगू तेरी कमिया निकालेगो कुछ भी करेगो कैसा लगेगो उसे हम सब चाहते हैं कि तुझे अच्छा लला बने ताकि सब तेरा उधारन दे ना कि बुरा इसकी सब निंदा करे पर बाबा मैं तो बात तार अच्छे वाले कारे करता हूँ कर तो है न अच्छे कारे तो कर तो है अच्छे कारे और सो अच्छे कारे करने के बाद यदि जाने अन जाने में एक बुरा कारे भी कर देगो न ये समाज उस बुरे कारे को ही स्मरन रखे वो बराई छण भर में बुला दी जाती है लल्ला और बुराई वो सदैव स्मरती में बनी रहती ये ही समाज की रीद उसने तुझे अच्छी सिक्सा ना दी पर यदि तुझे समा मांगनी है ना मुझ से ना तेरी महिया से माग पर बाबा महिया मानेगी महिया चमा कर दो अब फिर मैं कोई ऐसा कारिया बैठो ना जिची बैठो आजा लल्ला बैठ जी देख तेरे लिए लड्डू बनाये हैं पर पहले तुझे माखन चक के देख कैसे बनो है अच्छा है ले खाँ कितना अच्छा बालक है तुझे सदे वैसी रह ना किसी की संगती में आके विगड मती जाईओ समझाई मुझसे बात मती करो बच सारा प्रेम दाव पर लूटा दो हा नईता सुन नारियल के लड्डू खाएगो मैं अफिले क्या तुझे किसी उपाय से बात में बन रही तो रोक के दिखाव ना राम बाड उपाय है आसु देते ही इगल जाती है सारी माय हाँ ये देख ये ले ये ले जिस सारे के सारे तेरे लिए है खा ये शोदा बलराम को ये लड्डू अपने भाई के साथ भी बाटना चाहिए ना कानहा को भी तो कितने प्रीय है ये लड्डू ना जिजी इसे तो केवल दूसरों का माखन प्रीय है ये दो शारे लड्डू देदो मेरे खेजों ने शारे मिठाई देदो अपने प्यारे बलराम को उत्से बाद में मदी गरो ऐसी भूली सुरत बना तो है कि दंड देने की सपत भी ली हो तो स्वयम पर ही लज्जा आ जाए अब मान भी जाओ ये शूता बालक ही तो है जे बालक ना है जे तो छलिया है अपनी बात मनवाने के लिए अनेकों उपाय करतो है जे और फिर पूरे गाउं में बताता फिरतो है कि मईया को मनाना कित्ता सरन है पर अब मैं इसके मन का ना होने दूँगी अब इत्ताबिक रोज मती करू मईया मान जाओ मईया छोटा सा मैं बालक मईया नैना छोटे छोटे से कैसे तुम को भारहेन में आसु मोटे मोटे से कर तो छमा अप तुरोटे को मेरी भोल भी जाओ ना मान भी जाओ ना मैया अप मान भी जाओ ना अपने प्यारे कानहा को अप रेदाए से लगाओ ना सुनो मैया तुम्हारा कनहया सच में भोला भाला है जानती हो सब तुमने अपने आचल में मुझे पाला है मंता दी है प्रेमदिया अच्छे अच्छे से संस्कार दिये बदले में मैंने तुमको बस केवल कस्ट ही कस्ट दिये पलकों में बैठाया तुम्हों फिर के जाओ ना मान भी जाओ ना मैया आप मान भी जाओ ना अपने प्यारे कानहा को अप रिदय से लगाओ ना अपने प्यारे कानहा को अप रिदय से लगाओ ना माता माता तुही सारे जग के है विधाता प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला यशो मती मैया के नंद लाला यशो मती मैया के नंद लाला यशो मती मैया के नंद लाला लला मैंने रिदय से लगायो है इसका अरचेना है कि मैं मान गई भी और सब भूल गई भी मैं तो छमा मांग रहा हूना मैया ना कानहा भूल हो जाने पर केवल छमा मांगना पर आप ना है सबसे पहले तुझे जे स्विकार करना पड़ेगो कि तुझसे भूल हुई फिर तेरे मन में छमा भाव होने चाहिए तुझे जे आभास होनों चाहिए कि जो हुओ वो अनुचित है फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए कानहा और चौथी बात अविलम अपनी भूल सुधारने का प्रयास करनों चाहिए और यदि भूल सुधारने की संभावना ना हो तो कचु ऐसा करनों चाहिए कि भूल का प्रभाव कम से कम हो जाए और फिर अंत में तुझे वचन देनू चाहिए कि फिर से तु वो भूल कभी न दोराएगो मैं समझगू मैया तुम्हारा लल्ला नटखाट अवस्य है पर हम तु समझदार भी मैं वचन देता हूँ मैया आज के बाद मैं ऐसा कच्छूना करूंगो जिसके कारण आपको लज्जित होना पड़े मेरा अच्छा काना अब जा वस्राम कर जा अभी अभी छोटी मा मानी है अब तुम फिर से कोई योजना मत पना लेना उसकी चंता माती खरो दाओ आओ आप तो सिग्रता से वो समझाओ जो मैया अभी कारी थी भूल के बारे में क्या नहीं करनो है तो क्या तुम्हें छोटी मा के बात समझ में नहीं आई तो तुमने बार क्यों का कि तुम समझ गए हो क्योंकि दाओ में या कोई अधी पता चल गया था तिस आतारंसी बात मुझे समझ में नहीं आ रही है तो उन्हें और कुड़ो दातो आपको तो समझ में आई झी न, आप तो समझा दो, आप में दाव हो न पूल को बूलना नहीं कुंगी बातों का सार तो यही था अरे दाओ, फार के चक्कर में आप सीजी सीज बात को और कठिन बना रहों, फिर से महिया से ना पूछ सकतो पर बाबा से पूछ सकतो है काना, यदि एक बार में कोई चीज समझ में ना आए, तो तू उसके बारे में अनेक बार पूछ सकतो है प्रस्न पूछना समझदारी का प्रतिक होतो है तेरी मैया के वले तही कहना चाहरे थी, कि जब कोई भूल हो जाए, तो उसे मन से स्विकार करनों चाहिए और उसके बार हमें हो सके, तो उस भूल को सुधारने का रियास करनों चाहिए और अन्तिम और सबसे महतुपुण बात ये अवस्य याद रखना के, के उस भूल को दोबारा भूल कर भी ना करनों है समझ को बाबा चालो, तुम दोनों बाते करो, मैं जा दो अब सथी में समझ गाए काना, या मैं समझाओ नाना दाओ, आप तो रहने इदो तो बत्ता, अब तुमने जो हारनी की है, जो सुधारने के लिए अब क्या करोगे तुम एक उपाए हैं, पर मुझे उसके लिए साहिता की आउसकता पड़ेगी किसकी साहिता? उनी की, जिनके बात उभारों का बंडार है उभार, बंडार का ना पहले कक्च में बैठके जाने कौन सी उजणा बना रहा था? अब बार बार द्वार की और देख रहो है चल क्या रोहें इसके मन में कब से बुला रहा हैं, आप क्यों नहीं रहे हो आप आप बुलाएं और कुबेर ना आएं ऐसा कैसे हो सकता है प्रभू? प्रणाम प्रणाम ग्राहकी तो विग्रेता का भगवान होता है ना वो क्या है? मैं घर-घर जाकर रत्न और आभूशन बेचने का कार्य करता हूँ तो आप स्वणकार हैं? हाँ चमा करना हमें अभी कच्छू न चाहिए आप जा सकते बाबा देख तो लो क्या पता कच्छू विजेश हो इनके पास? वैसे मैया ने अभी अभी हूँ माला नहीं काखी को दी है अवस्य बाबा और लल्ला दोनों ने मिलकर कोई उचन बनाई है स्वणकार जी आपके पास मी प्यारी से मैया के लिए कोई विशेश होर होगो? पच्छू विशेश हो तो ही दिखाना हमारी राजरानी का मन जीतना इत्ता असान ना है ना ना इसकी कोई आब सकता ना है क्या आपको सच्ची में ऐसा लगतो है कि मैं एक माला के कारण करोदित हूँ हां जे तो बालक है पर आपने ऐसा कैसे सोच लिए हो क्या मैं केवल बस्तूओं से प्रेम करती हूँ और उस पर से स्वानकार को मुला करके स्वांग भी कर रहे हूँ रानी जी सत्य तो यह है कि आप बीच में मती बोलिये स्रीमान यह सोदम मैंने ना बुला है स्वानकार जी को मैं जानतो हूँ तुम्हारे क्रोद का कारण क्या है आपकी मंग्या से तो मुझे भी भैल लग रहा है प्रभू ना जाने कभी यह साक्षात मादुर्गा बन जाएं आप पे तो तनिक भी भरोसा ना है मुझे बलकि पूरा विश्वास है कि आपने ही बुलाया ही नहीं जब भी ऐसी कोई बात होती है ना आप काना के साथ मिलके जे ऐसी योजना बनाते हो नहीं मैं इनके बुलाने से नहीं आया हूँ मैं श्री नारायन की इच्छा से आया हूँ श्री नारायन की सौगन मैंने सोचा कि यहां आकर एक दो हार तो बिखी जाएंगे और यहां व्रिंदावन की रानी जी जो रहती है अत्ति मत करो कुबेर जी स्वनकार जी ऐसी बात है तो आप ठैरो मैया ने मुझे सिखाया है कि किसको अपने द्वार से निराश्णा बेज़ो चाहिए सुनता मती करो इन्थिक रोज में भी प्रेमी छिपा होतो है बात अनो की है यह इसलिए आपको यह अनोखा पूला बहार दिखाओ मैंने क्या समझाया था और इसने क्या समझ ली अरे मेरा जेयर थोड़ी था कि वो बहार देकर अपनी भूल को सुधारा जा सकतो है यह देखे नंदराजी ना यह ना यह भी ना चलेगो इसकी तो शोभाई निराली है ओहो स्वनकाल जीद मैया को यह से बिल्कुल अच्छा ना लगेंगे कुछ विशे दिखाओ ना कचो अनोखा कित्ता सुन्दर हार है परचे स्वनकार कानहा को उसे दिखा क्यों न रोए वो तो मेरे सभी वस्रों के साथ जचेगो फोट खिलेगो मुझे पर पंकार ही आप ये वाले देदो मैया के लिए और आपके लिए क्या राजकुमार मुझे बस एक मोती देदो आप बस किवल एक मोती हाँ ये राने जी के लिए माला और ये राजकुमार जी के लिए मोती पंकार जी मल्य तो ने कर जाओ हाँ प्रभू के दर्शन मिल गए और क्या चाहिए मुझे जो ठीक लगे वो दे दीजिए टडाम टडाम लो मैया खताओ कैसो है सुनो जी अपने लला को समझा दो यदि उसे लगतो है कि मैं उपहार की भूकी हूँ तो जे उसकी भूल है परे उपहार ना है मैया ये तो साक्स है कि मुझे ये भूल समझ में आ गई है और ये भी समझा आ गयो है कि कैसे आज मेरे कारण मेरी मैयां को लज़े थोना पड़ो ये साक्स है इस बात का ये मैंने अपनी भूल से सीख ली है ये मैं यादी कच्छू अनुशित कार्य करते हूँ तो पाली अंगोली मेरी मैया के उपर उपती है तुझे जे आभास होनों चाहिए कि जो हूँ हो वो अनुचित है फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए काना और ये इस बात का शाक्स है मैयां कि मैं अपनी भूल सुधारना चाहतू हूँ जो हूँ चुको है उसे तो मैं बदल ना सकतो और कम सी कम भूल माला तो बदल सकतो हूँ जो आपने नहीं काकी को दिया और चौथी बात अव विलम अपनी भूल सुधारने का प्रयास करनों चाहिए इन सब का साक्से होने के साथ साथ कि मैं वचन का प्रतिक है मैं आज के बाद फूल कभी ना करूंगो तो मैं विश्वास तो ना होगो पर मैं कहे देता हूँ कि जो कुछ भी कर रो है जो कुछ भी कह रो है उसमें मेरा रत्ती भर भी योगदान ना है अब तो मैंने वचन भी दे दो मैया अब तो सिकार कर लो ना इसे आपको जो अच्छा लगा था वो ही हार लेकर आयों फिर भी ना लो गया इधर आ तुझे कैसे पता चलो कि जेही वाला हार मुझे सबसे अच्छा लगो एक लल्ला को अपनी मैया की रूची पता चलनी चा अब तक रोच छोड़ दो ना मैया मान जाओ ना पर जे अंतिम अफसर है लल्ला यदि फिर से कोई गोपी ने तुझ पर आरोप लगाओ ना तो इसा ना होगो मैया आप चिंता मती करो उसके लिए भी सोच के रख़ए मैंने चोरी दुकाना ने हमारे घर पे भी की थी इसने हमें कचो ना दियो जे एक मोती तुझ किस किस को देगो? मैया मन मैं आप नहीं कही थी ना इस बीच से पुरा व्रिक्ष होगा तो है तो तु इस मोती को बोएगो? हाँ जे उस मोती को बोईगो उसमें से व्रिक चुगाएगो और जब उसमें मोती आएंगी तो जे सारी गोपियों को देगो ना लला आपने तो मेरा मन पाल लियो मैया अरे पर मैं परिहास कर रहे थी लला मोती व्रिक्ष पे ना उखते क्यों ना उखते मैया जब छोटी सी गुठली से बड़ा साम का व्रिक्ष उख सकतो है ये शारी जामून उख सकते है तो मोती क्यों ना उख सकते लला बीच से केवल फल और फूल उखते है मोती ना पर मैया अपनी तो कह थी शी नारायन का नाम देने से सक्पुचंबब हो जाता है तो फिर ये क्यों ना होगा? नारायन के नाम में तो बहुत सारी शक्ती है है ना? हाँ परूँ सुधा जीवन की सीख करने से ही मिलती है जब करेगो तब ही सीखेगो हम केवल इसकी सीखने में सहायता कर सकते है ना? मैय पाबो होगो कल सुवा हमारे आंगन में मोच्यों का ब्रिक्ष मिलेगो देखना आप दोनो चला आजा तब होगो जब का जाए ना? होगो जाए ना? मैय वाओो जाए वाओो मैय जाए झाल मैणे मैणी ये नारायन, जे कैसे संभव है? सुनो जी, जे देखो, क्या हो यह सुदा? क्या होगो काना, सुभा सुभा, आप चाथी थी ना, या सभव मैं कच्छू ना कच्छू दो, देखो कितना विसेश हो पा रहे हैं मिरपान, जे, जे तो मूती है, मूती हो खपराच, पर जे तो असमव है ना, लो आप सभी तु कहती हो, उम्हें बात अज़े, अब दिक प्रस्न पूछते हूँ, अब देखो, आते ही सब के सब, प्रस्न पूछने लगे, अब खड़ी रोगी, कि आगे बढ़के मूती भी लोगी, प्रस्न के आगे अब हो आपके लोगा! स्विर्ष्रा गों दिल को हमारी इच्छा पूरी हो गए काना के हाथ से उपहार मिलगो हमें प्रभो ये चमतकार तो सभी के सामने कर दिया आपने कहीं इससे आपका सत्य माईया को पता तो नहीं चल जाएगा छे तो सच्ची के मोती है वैसे ही जैसे स्वरनाकार के पास होते है व्रिंदावन में जब से आये हैं कोई ना कोई चमतकार तो हो ही रहु है आवसे है किसी बहुत बड़ी देवी का असरवाद प्राफ्थ है सस्थान को देवी का असरवाद या फिर हमारे कानह का कहीं सच्ची में कानह चमतकारी तो ना है मैंने कहा था ना प्रभू हर्स गए जेवरिच अवसे ही कानह ने वोय होगो है ना जीची आप तब बिना बिना सकते जाने ही बोलने लगती हो यह मेरा चमतकार ना है यह तो देवी का चमतकार है कौन से देवी का मेरे मैय अर्थात आपकी यह सुधा देवी का जी क्या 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 रोय कानहा सत्या ही तो कह रहूं आप सभी बताओ जब हम गोकुल से विंदावन आ रहे थे तो किसने कही थी कि विंदावन में सबको कोकुल जैसे सुकसुदा मिलेगी यह सुधा जी और यहान एक बात भगवान शी गनेश का स्वर किसको सुनाई दिया था यह सुधा जी और कल किसने कही थी हमारा काना मोती को बीच की तरब होएगो तिर उसमें से बड़ा सा व्रिक्ष उगेगा और उसमें मोती आएंगे यह सुधा ने आपि तो मैया होईना में जो मक्कारी यह जो कहती है सत्य होकरी राचवा है चुपकर नगट कुछ भी उल्टा सीदा हांके जा रहो है Mrs. Asoda जी काना कहे तो सत्यर हो है तुम भी इसकी बातों में आगे शुलच्छना अरे जे तो सारे संजोग जोड के बस अपनी बाते सिद्ध करने का प्रयास कर रहो है मैं कोई देवी ना हूँ मैं तो बस साधारन सी मैया हूँ और जे मेरा साधारन सा लल्ला है पर ये मोधियों का बिलच चमटकार है ना पक्की बात है लगता है किसी ना किसी देवी देपता का आशिरवाद है इस सिस्थाम को उसम तो मैं ना जानती पर हां स्री नारायन का अशिरवाद तो अवस्थ है शेचाप मुझा ईन्हाच मुझा अवस्ण मैं जानता हूँ कि आपने इनी प्रतिक्सा कर रही है कौन प्रभू असिरवाद नरायन का हूँ या देवी देपताउं का हम धन्यवाद तो तुझे ही कहेंगे काना काना बहुत भुत धन्यवाद इतना अच्छा उपहार दिया है अच्छा जी जी अब हम चलते हैं नरायन, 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 नरायन झालते हैं